विपक्षी गठबंधन INDIA कमजोर पड़ गया। Rajya Sabha में INDIA को करारी हार मिली। दरअसल दिल्ली सेवा बिल Lok Sabha के बाद सोमवार को Rajya Sabha में भी पास हो गया। सात घंटे से भी ज्यादा समय तक चली चर्चा के बाद वोटिंग के आधार पर मुकाबला एक सौ इकतीस बनाम एक सौ दो का रहा। इसके साथ ही संसद में पहली परीक्षा का सामना कर रहे INDIA गठबंधन को पहले मुकाबले में हार मिली है। वहीं Rajya Sabha में सियासी साथियों का समर्थन पाकर सरकार ने बिल पास करा लिया। उम्मीद की जा रही थी कि बिल का विरोध कर रहे विपक्ष को एक सौ आठ वोट मिल सकते हैं, लेकिन उन्हें एक सौ दो सदस्यों का ही समर्थन मिल सका। इधर संभावना जताई जा रही थी कि सरकार के समर्थन में एक सौ अट्ठाईस या एक सौ उनतीस सांसद मतदान कर सकते हैं, लेकिन अंतिम नतीजा एक सौ इकतीस पर पहुंच गया। फिलहाल Rajya Sabha में सदस्यों की संख्या दो सौ अड़तीस है और सात पद खाली हैं। दरअसल नए विपक्षी गठबंधन INDIA ने दिल्ली बिल के खिलाफ Rajya Sabha में मतदान किया। Rajya Sabha में बिल पेश होने से पहले ही दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आम आदमी पार्टी सांसदों के अलावा सत्तर से ज्यादा सांसदों का समर्थन हासिल कर चुके थे। तब तक इसमें Congress के आंकड़े शामिल नहीं थे, लेकिन सोमवार के मतदान में Congress दिल्ली बिल के विरोध में नजर आई। आंकड़ों की बात करें तो Congress के इकतीस, ऑल इंडिया तृणमूल Congress के तेरह, आम आदमी पार्टी के दस, द्रविड़ मुन्नेत्र कजगम के दस, भारत राष्ट्र समिति के सात, राष्ट्रीय जनता दल के छह, सी पी एम के पांच, राष्ट्रवादी Congress पार्टी के चार, समाजवादी पार्टी के तीन, शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट के तीन, सी पी आई दो, झारखंड मुक्ति मोर्चा के दो, इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग का एक, राष्ट्रीय लोकदल का भी एक और जनता दल यूनाइटेड के पांच दिल्ली बिल के विरोध में नजर आए। इसके अलावा हनुमान बेनीवाल की राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी ने भी बिल का विरोध किया। लेकिन खास बात यह है कि इस दौरान बहुजन समाज पार्टी, जनता दल सेकुलर मतदान से दूर रहे, जबकि पहले एन डी ए का सदस्य रहे शिरोमणि अकाली दल ने बिल को लेकर दोनों ही पक्षों पर निशाना साधा। ये विधेयक दिल्ली में समूह ए के अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए एक प्राधिकार के गठन के लिहाज से लागू अध्यादेश का स्थान लेगा। दरअसल इसके जरिए केंद्र सरकार को दिल्ली में अधिकारियों के तबादले, नियुक्ति और निगरानी समेत कई अधिकार मिल जाएंगे। दिल्ली और केंद्र सरकार के बीच लंबे समय से इस मुद्दे पर तकरार जारी थी।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News चौबीस।